What's up everyone, welcome back to the channel. तो गाइस अब बारी आ गई है जब हम रिवाइज करेंगे हमारा इशू ऑफ शेयर्स क्विकली। फटाफट अगले 30 से 40 मिनट में, ज्यादा से ज्यादा 50 मिनट में मैं आप लोगों को कंप्लीट रिवीजन कराने वाला हूं इशू ऑफ शेयर्स का। तो बहुत ध्यान से आपको ये वीडियो देखनी है। इस वीडियो को देखने के बाद आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक्स मिलेंगे, उस लिंक में जो वीडियोस हैं उनकी प्रैक्टिस करनी है। जितने भी क्वेश्चंस उनमें हैं एक एक सवाल पेन चला के अच्छे तरीके से करना है, सो दैट जब मैं आपको इशू ऑफ शेयर्स के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कराऊं तो आपको कोई भी डाउट उनमें ना रहे। कैश फ्लो स्टेटमेंट अगर आपने ऐसे फॉलो किया तो आज सुबह 10 बजे वाले क्वेश्चंस आपको सारे बहुत आसान लगे होंगे और आपने बहुत आसानी से कर लिए होंगे। तो चलिए शुरू करते हैं इशू ऑफ शेयर्स, क्या-क्या चीजें इसके अंदर आती हैं, कैसे-कैसे होती हैं, वो सारा हम क्विकली रिवाइज करते हैं। Let's begin. चलिए जी शुरू करते हैं बेटा हम लोग इशू ऑफ शेयर्स में थियरी के साथ। सर कंपनी क्या होती है आप सब जानते हो, कंपनी एक आर्टिफिशियल पर्सन है, created by law, having a separate legal entity, मतलब कंपनी की अपनी खुद की पहचान होती है। परपीचुअल सक्सेशन, मेंबर्स में come and go but company में गो ऑन फॉरएवर, कंपनी चलती रहेगी, इसको परपीचुअल सक्सेशन बोलते हैं। And a common seal, common seal होता है signature of the company. Company के क्या-क्या फीचर्स होते हैं बच्चों? सेपरेट लीगल एंटिटी होता है, अपनी पहचान, परपीचुअल सक्सेशन है, चलती रहेगी। लिमिटेड लाइबिलिटी होती है, मतलब अगर कंपनी कर्जा चुकाने की कंडीशन में नहीं है तो किसी भी ऑनर के पर्सनल एसेट्स नहीं बिकेंगे, सब लिमिटेड लाइबिलिटी के साथ चलता है कंपनी में। कॉमन सील सिग्नेचर होता है, ट्रांसफरेबिलिटी ऑफ शेयर्स, कंपनी के शेयर्स आप ट्रांसफर कर सकते हो, और कंपनी में मैनेजमेंट अलग होता है, ऑनरशिप अलग होती है, मालिक कोई होता है, मैनेजमेंट अलग होती है, ठीक है। उसके बाद क्या आता है, कितने प्रकार की कंपनीज होती हैं, तो बच्चों लाइबिलिटी के बेसिस पे आप अलग-अलग कर सकते हो, मेंबर्स के बेसिस पे आप अलग-अलग कर सकते हो, और कंट्रोल के बेसिस पे आप अलग-अलग कर सकते हो। लाइबिलिटी के बेसिस पे हम लोग बोलते हैं कंपनी लिमिटेड बाय शेयर्स, दूसरा होता है कंपनी लिमिटेड बाय गारंटी, तीसरा होता है unlimited companies. Company limited by shares का मतलब होता है जितने जितने आपके पास शेयर्स हैं उतनी उतनी आपकी लाइबिलिटी है। अनलिमिटेड कंपनी होती है जिसके अंदर आपकी लाइबिलिटी अनलिमिटेड हो जाती है। कंपनी लिमिटेड बाय गारंटी का पर्पज ये होता है कि जितने आपने गारंटी किया है बस उतना ही आपकी लाइबिलिटी है। मेंबर्स के बेसिस पे वन पर्सन कंपनी होती है जिसमें एक ही पर्सन होता है। प्राइवेट कंपनी हो सकती है, पब्लिक कंपनी हो सकती है। प्राइवेट कंपनी में बेटा 2 से 200 मेंबर्स हो सकते हैं, पब्लिक कंपनी में 7 से अनलिमिटेड मेंबर्स हो सकते हैं। प्राइवेट कंपनी अपने नाम के पीछे प्राइवेट लिमिटेड लगाएगी, पब्लिक कंपनी अपने नाम के पीछे लिमिटेड लगाएगी। इसके बाद बच्चों अगर हम बात करें कंट्रोल के बेसिस पे तो होल्डिंग एंड सब्सिडरी कंपनी हो सकता है। होल्डिंग होती है जो बड़ी कंपनी है, सब्सिडरी होती है जो उसने खरीदी हुई है, जो उसने एक्वायर करी हुई है, ठीक है। ऐसे ही एसोसिएट कंपनीज हो सकती हैं। तो इस तरीके से टाइप्स ऑफ कंपनीज हो सकता है।
Shares क्या होते हैं बच्चों? Share basically ownership of a particular company होती है कि अगर मैं कंपनी का कोई हिस्सा अपने पास रखता हूं, सपोज एक लाख की कंपनी है, दस परसेंट मेरे पास है, तो टेन परसेंट शेयर मेरा हो गया या नहीं हो गया, है ना? तो दस हजार रुपए का शेयर मेरा हो जाएगा। नेचर ऑफ शेयर्स क्या होता है? शेयर्स को हम गुड्स मानते हैं, ध्यान रखना ये एक नंबर में पूछा जा सकता है। शेयर को हम गुड्स मानते हैं कौन से एक्ट में? सेल ऑफ गुड्स एक्ट में, ठीक है। Kinds of shares, equity shares, preference shares, ये आप जानते हो। इक्विटी और प्रेफरेंस में क्या फर्क होता है सर? प्रेफरेंस को प्रेफरेंस दी जाती है किस किस रिस्पेक्ट में? डिविडेंड फिक्स्ड मिलेगा, डिविडेंड इक्विटी से पहले मिलेगा, उसके बाद जब रीपेमेंट ऑफ कैपिटल होगा तो वो भी इसका पहले होगा। तो तीन चीजें आ जाती हैं यहाँ पे, आपको प्रेफरेंस को प्रेफरेंस मिलेगी तीन चीजों में, ठीक है। डिविडेंड फिक्स्ड मिलना, डिविडेंड इक्विटी से पहले मिलना, और जो रीपेमेंट होगा वो भी इसका पहले होगा। बस इसमें एक कंडीशन ये भी होती है कि इनको वोटिंग राइट्स नहीं होते, इक्विटी को वोटिंग राइट्स होते हैं, ठीक है। उसके बाद प्रेफरेंस शेयर कितने प्रकार के होते हैं बच्चों, देखो यहाँ पे cumulative, non cumulative. Cumulative non cumulative में क्या फर्क होता है? क्यूमुलेटिव होते हैं कि अगर पिछले किसी साल में डिविडेंड नहीं दिया गया तो उनमें अगले सालों में ऐड होके मिल सकता है। जैसे सपोज 2023 में डिविडेंड नहीं मिला तो 2024 में 24 का भी दे दिया, 23 का भी ऐड करके दे दिया, तो ये होता है क्यूमुलेटिव प्रेफरेंस शेयर्स में। नॉन क्यूमुलेटिव में कोई एडिशन नहीं होता, एक बार नहीं मिला तो नहीं मिला, ठीक है। पार्टिसिपेटिंग, नॉन पार्टिसिपेटिंग, पार्टिसिपेटिंग ये होते हैं जो अगर कंपनी कोई फर्दर सरप्लस कमा लेती है तो उसमें भी उनको हिस्सा मिलता है, वो होते हैं पार्टिसिपेटिंग। नॉन पार्टिसिपेटिंग होते हैं जिसमें अगर कंपनी ने फर्दर कोई सरप्लस कमाया है तो उसके अंदर उनको कोई हिस्सा नहीं मिलता। उसके बाद कन्वर्टेबल, नॉन कन्वर्टेबल, जो शेयर्स इक्विटी में कन्वर्ट हो जाएंगे वो कन्वर्टेबल, जो नहीं होंगे वो नॉन कन्वर्टेबल। रिडीमेबल, इररिडीमेबल कौन से होते हैं? जो शेयर्स एक फिक्स टाइम के अंदर अंदर रिडीमेबल हो जाएंगे उनको रिडीमेबल प्रेफरेंस शेयर्स बोलेंगे। रिडीम हो जाएंगे मतलब पेमेंट हो जाएगा उनका। इररिडीमेबल होते हैं जो फिक्स टाइम में नहीं होते, जब कंपनी वाइंड अप होगी तो ही होंगे वो, ठीक है। इसके बाद शेयर कैपिटल कितने प्रकार की होती है बच्चों, देखो शेयर कैपिटल बच्चों सबसे पहले ऑथोराइज्ड होती है। वो शेयर कैपिटल जो कंपनी के मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन में लिखा होता है उसको हम ऑथोराइज्ड शेयर कैपिटल बोलते हैं। उसके बाद इशूड शेयर कैपिटल होती है, उसमें से कितना पब्लिक को ऑफर करा गया उसको इशूड शेयर कैपिटल बोलते हैं। देन सब्सक्राइब्ड शेयर कैपिटल होती है, पब्लिक ने जितने शेयर्स बाय करे उसको सब्सक्राइब्ड बोलते हैं। लेट सपोज मेरा 10 करोड़ रुपए का ऑथोराइज्ड है, मेमोरेंडम में 10 करोड़ लिखा हुआ है, मैंने अभी 1 करोड़ ही इशू करा पब्लिक को, पब्लिक ने 95 लाख ही बाय करा तो ऑथोराइज्ड हो गया 10 करोड़, इशूड हो गया 1 करोड़, पब्लिक ने बाय करा 95 लाख, that is subscribed, ठीक है। उसके बाद आता है बच्चों called up capital. Sir called up capital क्या होता है कि आपने कितना पैसा कॉल करा है शेयर होल्डर्स से। पेड अप कैपिटल कितना शेयर होल्डर्स ने आपको पे कर दिया है। रिजर्व कैपिटल ये वो कैपिटल होता है जो कंपनी कॉल ही नहीं करती, सिर्फ उसी केस में कॉल अप करेगी अगर कंपनी वाइंड अप की तरफ जा रही है, तो उसको क्या बोलते हैं? रिजर्व कैपिटल। थ्योरी का क्वेश्चन ये एग्जाम में आ जाता है, what is the difference between reserve capital and capital reserve. तो कैपिटल रिजर्व क्या होता है? कोई भी कैपिटल नेचर का प्रॉफिट होता है वो कैपिटल रिजर्व में ट्रांसफर होता है, ठीक है। वहीं पे अगर कोई कंपनी का वो कैपिटल जो कंपनी ने कॉल ही नहीं करा, कब कॉल करेगी? अगर वाइंड अप की सिचुएशन आ जाएगी, इसको रिजर्व कैपिटल बोलते हैं, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट है reserve capital and capital reserve आपको पता होना चाहिए। इसके बाद इशू ऑफ शेयर्स, कैसे आप शेयर्स को इशू कर सकते हो, तो शेयर का इशू पब्लिक में किस किस तरीके से हो सकता है, पार पे हो सकता है या प्रीमियम पे हो सकता है। अर्लियर 2013 से पहले डिस्काउंट पे भी होता था, लेकिन अभी नहीं होता है। अगर आप पब्लिक को शेयर इशू कर रहे हो तो या पार पे करोगे या प्रीमियम पे। पार का मतलब है 10 वाला 10 में, प्रीमियम का मतलब है 10 वाला कुछ एक्स्ट्रा अमाउंट में, 11 में, 12 में, 13 में, ठीक है। उसके बाद बच्चों देखो क्या लिखा हुआ है, पब्लिक सब्सक्रिप्शन कितने तरीके का होता है, तीन तरीके का होता है। फुल सब्सक्रिप्शन, अगर कंपनी ने जितने शेयर्स इशू करे सारे के सारे बिक गए, इसको बोलते हैं full subscription. Under subscription, company ने जितने शेयर ऑफर करे थे उससे कम बिके, इसको अंडर सब्सक्रिप्शन बोलते हैं। ओवर सब्सक्रिप्शन, कंपनी ने जितने शेयर ऑफर करे थे उससे ज्यादा की डिमांड आ रही है, उसको ओवर सब्सक्रिप्शन बोल देते हैं, ठीक है। इसके बाद हमारे पास आता है बच्चों private placement of shares. Sir private placement क्या होता है? देखो प्राइवेट प्लेसमेंट होता है जब कोई भी कंपनी अपने शेयर्स को ऑफर करती है ना पब्लिक में, सिर्फ कुछ सेलेक्टिव इंडिविजुअल्स को। एक तरीका तो यह है कंपनी को पैसा चाहिए तो जनता में निकाल दो भाई हमारे शेयर्स निकले में खरीद लो, ये तो होता है normally issue of shares to public. लेकिन अगर ये कंपनी जनता को डायरेक्टली ना देके कुछ सेलेक्टेड नंबर ऑफ इंडिविजुअल्स को शेयर दे दे तो उसको क्या बोला जाता है, प्राइवेट प्लेसमेंट, ठीक है। एम्प्लॉय स्टॉक ऑप्शन प्लान क्या होता है? अगर शेयर्स कंपनी अपने एम्प्लॉइज को दे अच्छे काम के बदले में तो उसको बोला जाता है employee stock option plan. Sweat equity shares क्या होता है? स्वेट इक्विटी शेयर्स शेयर्स हैं जो इशू करे जाते हैं डायरेक्टर्स को या फिर एम्प्लॉइज को फॉर नॉन कैश कंसिडरेशन और एट डिस्काउंट, या तो उससे पैसा ही नहीं लेते या फिर डिस्काउंट पे ऑफर करे जाते हैं अच्छे काम करने वालों को। ठीक हो गया बेटा। Issue of shares for consideration other than cash, issue of shares for consideration other than cash क्या होता है? अगर आप लोगों ने कोई एसेट खरीदा है या कोई रनिंग बिजनेस खरीदा है, उस एसेट या रनिंग बिजनेस को खरीदने के बदले में आपने पैसा ना देके शेयर्स दे दिए तो उसको हम क्या बोल देते हैं, issue of shares for consideration other than cash. उसके बाद बच्चों फॉर फीचर ऑफ शेयर्स क्या होता है ये मैं आपको अभी बताता हूं। री इशू क्या होता है ये भी मैं आपको अभी बताता हूं। आओ भाई अब मैं तुम्हें एंट्रीज एक बार क्विकली रिवाइज करा रहा हूं सारी, ठीक है। देखो सबसे पहले तो ये समझ लो बच्चों कि इशू ऑफ शेयर्स में आपको सबसे पहले issue of shares to promoter आपको पता होना चाहिए क्या एंट्री होती है। Issue of share to underwriter आपको पता होना चाहिए क्या एंट्री होती है। Issue of share to vendor आपको पता होना चाहिए क्या एंट्री होती है। And issue of share to public आपको पता होना चाहिए क्या एंट्री होती है, ठीक है। अब देखो बच्चों, अगर आपने शेयर्स प्रमोटर्स को दिए हैं तो उस केस में हम एंट्री करते हैं incorporation cost account debit, incorporation cost account debit to promoter.
and promoters debit to share capital. ये एंट्री आपको पता होनी चाहिए अगर प्रमोटर को दिया गया है। Incorporation cost to promoter, promoter to share capital. Underwriter को अगर दिया है तो underwriting commission debit to underwriter, underwriter debit to share capital, underwriter debit to share capital. Vendor को बच्चों अगर आपने शेयर्स दिए हैं तो वेंडर को हम कब शेयर्स देते हैं? अगर हमने उससे कोई एसेट खरीदा है या कोई रनिंग बिजनेस खरीदा है। तो इसमें दो केस बनते हैं, अगर आपने रनिंग बिजनेस खरीदा है, आरबीज रनिंग बिजनेस, या कोई एसेट खरीदा है। अगर एसेट खरीदा है तो एंट्री बनती है asset account debit to vendor and then vendor account debit to share capital. अगर शेयर प्रीमियम पे हुआ तो vendor account debit to share capital to security premium. इन सभी कॉन्सेप्ट्स पे बच्चों जो क्वेश्चंस हैं वो आज मैं आपको एक लिंक दे रहा हूं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, वो आपको करने हैं आज अच्छे तरीके से। तो जब तुम वो वीडियोस देखोगे तुम्हें और क्लैरिटी आ जाएगी। ये तो मैं तुम्हें क्विक रिवीजन करा रहा हूं एग्जाम से पहले, तो तुम लोगों को आइडिया रहेगा कि हाँ भैया क्विकली रिवीजन किस तरीके से हमें करना है, है ना। तो ये क्विक रिवीजन के पॉइंट ऑफ व्यू से है। चलो भैया ये हो गया जी। अब सर अगर रनिंग बिजनेस खरीदा, इसमें एंट्री बनती है बच्चों asset account debit to liability, क्योंकि रनिंग बिजनेस है, टू वेंडर। वेंडर में क्या आता है? परचेज कंसिडरेशन, जितने में आपने डीलिंग करी है, है ना। Asset account debit to liability to vendor. फिर आप एंट्री को कंपेयर करते हो, अगर डेबिट में डिफरेंस आता है तो हम गुडविल को डेबिट कर देते हैं, गुडविल अकाउंट डेबिट। क्रेडिट में आता है तो हम कैपिटल रिजर्व लिख देते हैं। तो इसमें और इसमें से एक आएगा, ठीक है। फिर आपने वेंडर को पैसा देना है। सर वेंडर को अगर पैसा देना है तो क्या एंट्री होगी? Vendor account debit to share दे दिए हमने, शेयर कैपिटल। प्रीमियम पे अगर दिए तो vendor account debit to share capital to security premium. ठीक हो गया बच्चों। ये हमारे पास वेंडर को जब हम शेयर्स देते हैं तो ये एंट्रीज होती है। प्रमोटर हो गया, अंडरराइटर हो गया, वेंडर हो गया, अब आ गया पब्लिक में। तो देखो बच्चों, पब्लिक को दो तरीके से आप शेयर्स देते हो, इधर एट पार और एट प्रीमियम।
ठीक है, तो जब बच्चों हम लोग पब्लिक को शेयर्स दे देते हैं तो कंपनी तोड़ तोड़ के पैसा लेती है। सबसे पहले जो पैसा आता है वो एप्लीकेशन होता है, फिर अलॉटमेंट होता है, फिर फर्स्ट कॉल होता है, फिर सेकंड एंड फाइनल कॉल होता है। तो देखो अगर नॉर्मल एंट्री है तो एंट्री बनेगी bank account debit to share application, share application debit to share capital. पहली एंट्री ये होती है, आई होप आपको याद आ रही होंगी सारी एंट्रीज। उसके बाद अलॉटमेंट मांगना पड़ता है, share allotment debit to share capital, then bank account debit to share allotment. ये शेयर अलॉटमेंट रिसीव्ड हो गया। उसके बाद हम कॉल मांगते हैं सबसे पहले, share first and final call debit to share capital, bank account debit to share first and final call. ठीक है बच्चों, ऐसे ही सपोज सेकंड कॉल भी हो तो share second call debit to share capital, bank account debit to share second call. Alright, अगर प्रीमियम पे हो बच्चों तो ध्यान रखना प्रीमियम के लिए सिक्योरिटी प्रीमियम वर्ड यूज होता है और ये हमेशा क्रेडिट किया जाता है। सिक्योरिटी प्रीमियम आपको हमेशा क्या करना है, क्रेडिट करना है। क्वेश्चन बताएगा बच्चों की प्रीमियम कहां पे है, अगर नहीं बताया तो it will be always on allotment. ठीक है, वो हमेशा अलॉटमेंट पे होगा। तो प्रीमियम की अगर एंट्री होगी तो ये सेम होगी। सपोज करो प्रीमियम अलॉटमेंट पे है तो यहां चेंज आएगा, देखो share allotment debit to share capital to security premium. आप यहां पे कैपिटल के साथ साथ प्रीमियम का पैसा भी मांग रहे हो, जब मिलेगा तो फिर same entry, bank account debit to share allotment. ठीक है, ये सेम होगी। बस जिस भी पर्टिकुलर कॉल पे प्रीमियम है वहां पे आप प्रीमियम को एक्स्ट्रा क्रेडिट करोगे और वो अमाउंट यहाँ पे टोटल एंट्री के साथ रिसीव भी हो जाएगा। ठीक है, तो प्रीमियम में बस यही चीज आपको याद रखनी है कि प्रीमियम हमेशा ड्यू वाली एंट्री पे लिखा जाता है एंड then वो रिसीव हो जाता है। ठीक हो गया बच्चों, तो ये हमारे पास बेसिक एंट्रीज हैं जब नॉर्मली कोई भी पर्टिकुलर, अ, शेयर होल्डर या कंपनी, कोई भी कंपनी शेयर्स इशू करती है और उसको पैसा मिल जाता है। अब कई बार ऐसा होता है बच्चों कि कंपनी को पैसा नहीं मिलता, तो अगर पैसा नहीं मिलता उसको हम बोलते हैं कॉल्स इन एरियर। उसको हम क्या बोलते हैं, कॉल्स इन एरियर। अगर कोई शेयर होल्डर पैसा नहीं देता तो उसको कॉल्स इन एरियर बोलते हैं। ये कंपनी के लिए एक नुकसान होता है, इसलिए जिस कॉल में पैसा नहीं मिला उसमें इसको डेबिट किया जाता है। ठीक है, सपोज करते हैं हम इसी क्वेश्चन में एक शेयर होल्डर ने फर्स्ट कॉल पे कोई पैसा नहीं दिया। अगर फर्स्ट कॉल का पैसा नहीं दिया तो क्या एंट्रीज होंगी, पहली तो सेम होगी, bank account debit to share application, share application debit to share capital, उसके बाद share allotment debit to share capital, then bank account debit to share allotment. अब ध्यान से देखना, अभी तक तो सेम है। अब हम फर्स्ट कॉल मांगेंगे, share first call debit to share capital, bank account debit. अब जो पैसा नहीं मिला वो नुकसान हो रहा है, उसको डेबिट करो, calls in arrears debit to share first call. तो ध्यान रखना बच्चों, जिस भी कॉल में कोई पैसा नहीं मिला, ड्यू वाली एंट्री में तो आप पैसा मांग रहे हो, तो पैसा मांगना तो पूरा ही है, जब रिसीव होगा तो एरियर को डेबिट किया जाएगा, इस चीज का ध्यान रखना। इसको क्या बोलते हैं हम, कॉल्स इन एरियर्स। इसके बाद क्या आता है बच्चों एक कॉन्सेप्ट, इसके बाद आता है कॉल्स इन एडवांस। सर ये कॉल्स इन एडवांस क्या है? तो कॉल्स इन एडवांस में बच्चों हम लोग क्या करते हैं, एक शेयर होल्डर अपना पैसा एडवांस में ही दे देता है, ठीक है। तो एडवांस कंपनी के लिए लाइबिलिटी होती है, लाइबिलिटी है तो ये बच्चों क्रेडिट करी जाएगी, ठीक है। लाइबिलिटी है तो एडवांस क्या किया जाता है, क्रेडिट किया जाता है, और फिर बाद में अपने कॉल पे आके डेबिट कर दिया जाता है। सर अपने कॉल पे आके डेबिट कर दिया जाता है मतलब सपोज करो बच्चों किसी शेयर होल्डर ने फर्स्ट कॉल का पैसा अलॉटमेंट पे दे दिया, तो अलॉटमेंट पे ही वो लाइबिलिटी है बस। जब फर्स्ट कॉल का टाइम आएगा तो फिर वो अपना नॉर्मल टाइम पे हो गया, तो उसे हम वहां पे कैंसिल कर देते हैं, ठीक है। सर कैसे एंट्री होगी, देखो पहली एंट्री तो सेम, ये वाली एंट्री तो same, bank account debit to share application, share application debit to share capital same. अब आप अलॉटमेंट मांग रहे हो, ठीक है, तो आप एंट्री करोगे share allotment debit to share capital, भाई मैंने अलॉटमेंट मांग लिया। अब जब आपको अलॉटमेंट मिलेगा बच्चों, तो एक शेयर होल्डर ने फर्स्ट कॉल का पैसा भी दे दिया, ठीक है, शेयर होल्डर ने फर्स्ट कॉल का पैसा भी दे दिया, तो आपके लिए एडवांस हो गया। आपको कोई भी पैसा एडवांस में मिलता है वो लाइबिलिटी है, तो आप क्या करोगे, bank account debit to share allotment, ये तो भैया अलॉटमेंट का पैसा मिल गया, और मुझे मिल गया एक कॉल्स इन एडवांस। सर ये कॉल्स इन एडवांस क्या है? कॉल्स इन एडवांस है जो फर्स्ट कॉल का पैसा मिल गया पहले से, ठीक है। तो देखो मैंने क्रेडिट कर दिया इसको यहाँ पे, लेकिन जब मैं फर्स्ट कॉल पे जाऊंगा ना तो इसको वहां पे दिखा दूंगा फर्स्ट कॉल में डेबिट करके कि भैया ये पैसा पहले मिल गया था, इसीलिए ये शेयर होल्डर अब फर्स्ट कॉल पे पैसा नहीं देगा, ठीक है। तो देखो आप क्या करोगे, अब फर्स्ट कॉल मांगो, share first call debit to share capital, ये मांगा पैसा। अब आप क्या करोगे, बैंक अकाउंट डेबिट, भाई सपोज ये चिंटू ने पैसा पहले दिया है तो ये तो मना कर देगा ना कि भाई मैं क्यों दूं कॉल का पैसा, मैं दे चुका हूं, तो आप इसी को यहां पे डेबिट करोगे, bank account debit calls in advance debit, ये मैंने एडजस्ट करा टू शेयर फर्स्ट कॉल, ठीक है। तो ये ध्यान रखना बच्चों कि एरियर तो बस एक बार डेबिट कर दिया जाता है जिस कॉल पे पैसा नहीं आया, एरियर तो एक ही बार डेबिट होता है बस, ठीक है। जैसे यहां पे हुआ हुआ है, देखो एक ही बार एरियर डेबिट हुआ। एडवांस का क्या नेचर है, एडवांस पहले क्रेडिट होगा जब आपको मिला, फिर जिस भी कॉल का वो पैसा है उस कॉल पे जाके आपको इसको एडजस्ट भी करना है, तो फिर वो डेबिट होगा वहां पे जाके, ठीक है बच्चों। तो इस बात का ध्यान रखना कि किस तरीके से एडवांस को आपको एडजस्ट करना पड़ता है। ऑलराइट, ठीक है, चलो सर ये डन हो गया।
कॉल्स इन एरियर समझ में आ गया, कॉल्स इन एडवांस समझ में आ गया। इसके बाद हमारे पास एक छोटा सा कॉन्सेप्ट होता है जिसको हम क्या बोलते हैं, जिसको हम लोग बोलते हैं शेयर फॉरफीचर। सर फॉरफीचर क्या है? फॉरफीचर का मतलब ये होता है बेटा कि आपके किसी शेयर होल्डर ने पैसा नहीं दिया, कंपनी ने उसको बहुत मनाया, बहुत रिक्वेस्ट करी कि भैया पैसा दे दे, पैसा दे दे, पैसा दे दे, लेकिन उसने कोई पैसा नहीं दिया। तो अगर ऐसा होता है तो कंपनी फिर उसके शेयर्स को कैंसिल कर देती है, उसको अपने रजिस्टर ऑफ शेयर्स में से हटा देती है, रजिस्टर ऑफ शेयर होल्डर्स में से, और उसका जितना भी पैसा मिला होता है वो अपने पास रख लेती है। तो इस केस को हम क्या बोलते हैं, शेयर फॉरफीचर। शेयर फॉरफीचर में बच्चों दो केस बनते हैं, अगर शेयर पार पे इशूड है, अगर शेयर प्रीमियम पे इशूड है। अगर शेयर बच्चों पार पे इशूड है तो क्या एंट्री बनती है फॉरफीचर की, बड़े ध्यान से देख लो। Share capital debit, share capital को डेबिट करना है, ध्यान रखना क्योंकि कैंसिल किया जा रहा है। देखो अभी तक आप शेयर कैपिटल को हमेशा क्रेडिट कर रहे थे, कैंसिल किया जा रहा है तो डेबिट करूंगा। शेयर कैपिटल डेबिट टू उस कॉल का नाम लिखना जो कॉल नहीं मिला, ठीक है। Share allotment, suppose share first call भी नहीं मिला, सपोज शेयर सेकंड कॉल भी नहीं मिला, मतलब आप क्वेश्चन के हिसाब से करोगे, फर्स्ट कॉल नहीं मिला तो फर्स्ट कॉल लिख देना, सेकंड नहीं मिला तो सेकंड कॉल लिख देना, ठीक है। एंड टू शेयर फॉरफीचर, ये बच्चों आप हमेशा बैलेंस में निकालोगे, ओके। ये क्या थे, ये थे आपके एरियर्स जो आपका पैसा नहीं मिला था, ठीक है। ये वो हैं जो पैसा नहीं मिला। शेयर कैपिटल में क्या आता है, number of shares forfeited, suppose 1000 share forfeit कर रहे हो, 1000 मल्टीप्लाइड बाय कॉल्ड अप, जितना आपने उस पर पैसा मांगा है, कॉल्ड अप मनी, ठीक है। तो ध्यान रखना एंट्री क्या होगी, share capital account debit to जो पैसा नहीं मिला, जो भी कॉल नहीं मिला उसका नाम लिख देना, to share forfeiture. Share forfeiture होता है बैलेंस में, इसका मतलब क्या होता है, ये वो होता है जो पैसा मिल गया, जो पैसा मिल गया ये कंपनी ने अपने पास रख लिया है, कंपनी का प्रॉफिट है, ये प्रॉफिट है इसीलिए क्रेडिट हो रहा है, ठीक है। परफेक्ट है बच्चों। तो इस तरीके से पार पे शेयर फॉरफीचर की एंट्री होती थी, I guess आपको याद आ गया होगा। प्रीमियम में दो केसेस बनते हैं, premium received, premium not received. Share premium पे इशू करा गया है और प्रीमियम मिल गया है, प्रीमियम रिसीव्ड। एक है प्रीमियम नॉट रिसीव्ड। सर इसका कोई एग्जाम्पल है वो भी दिखा दो, थोड़ा याद आ जाएगा। एज्यूम कर लो बच्चों, एक हज़ार शेयर्स हैं जो फॉरफिट हुए हैं। दस रुपए का था, दो का प्रीमियम था। वन टू थ्री फोर और ये था टू प्लस टू। ऐसे ही यहाँ पे भी एक हज़ार शेयर है, दस रुपए का शेयर है, दो पे। One two three four two plus two. इस शेयर होल्डर ने क्या किया है? ये भी दिया है, ये भी दिया है, ये दोनों नहीं दिए। इसने क्या किया? ये दिया, ये तीनों नहीं दिए। तो देखो प्रीमियम पे था, ये दे दिया तो प्रीमियम मिल गया, ये नहीं दिया तो प्रीमियम नहीं मिला। तो इस केस में सर एंट्री पे क्या इंपैक्ट आएगा? देखो यहाँ पे आप क्या करोगे, यहाँ पे आप प्रीमियम को इग्नोर कर दोगे। अगर प्रीमियम मिल गया तो जस्ट इग्नोर प्रीमियम। प्रीमियम मिल गया तो बच्चों इग्नोर करना है। अगर प्रीमियम नहीं मिला, प्रीमियम नॉट रिसीव्ड, तो कंपनी रोएगी। रोने का मतलब है डेबिट करो प्रीमियम को, यानी कंपनी बोलेगी हाय हम मर गए, नुकसान हो गया हमारा। Debit the premium, debit the premium, debit the premium, ठीक है। तो देखो यहाँ क्या एंट्री होगी, शेयर कैपिटल अकाउंट डेबिट। जो नहीं मिला उसकी बात करो, क्या क्या नहीं मिला? First call, second call, to share first call, to share second and final call, to share forfeiture, ठीक है। देखो एक हजार शेयर्स हैं, कॉल्ड अप है दस। अब आप कहोगे सर ये तो बारह का था, तो ध्यान रखना called up never includes premium. Called up में कभी भी प्रीमियम नहीं होता है, ठीक है। कॉल्ड अप में कभी भी प्रीमियम नहीं होता है। तो एक हजार इंटू दस, दस हजार यहां आ जाएगा। एक हजार इंटू तीन, एक हजार इंटू चार, तीन हजार यहां आ गया, चार हजार यहां आ गया, तीन हजार ये मैंने कैसे निकाला? बैलेंस में। ये हमेशा बैलेंस में निकालना है, ठीक हो गया बच्चों। इस तरीके से एंट्री होगी। प्रीमियम को जस्ट इग्नोर कर देंगे, ये प्रीमियम कहीं नहीं आएगा। तो प्रीमियम अगर मिल गया तो you will just ignore premium. Premium अगर नहीं मिला, अब सर क्या करना है? तो प्रीमियम को डेबिट करना है। तो क्या एंट्री होगी? Share capital account debit, security premium debit, share capital debit. ये खास बात है, ध्यान रखना, प्रीमियम को डेबिट किया जा रहा है। प्रीमियम नहीं मिलता तो डेबिट करना मत भूल जाना, this is very important. Share capital debit, security premium debit, to share allotment नहीं मिला, शेयर फर्स्ट कॉल नहीं मिला, शेयर सेकंड कॉल नहीं मिला, शेयर फॉरफीचर, ठीक है। एक हजार पे दस, दस हजार कैपिटल में आ जाएंगे। एक हजार पे दो, दो हजार प्रीमियम में आ जाएंगे। एक हजार पे एक, एक हजार पे चार, नहीं, अलॉटमेंट कितने का था? अलॉटमेंट था चार रुपए का, एक हजार पे चार। यहाँ फर्स्ट कॉल कितने का था? एक हजार पे तीन, और सेकंड कॉल कितने का है? एक हजार पे चार। देखो ठीक है बच्चों, प्रीमियम दिखा दिया हम लोगों ने, अलॉटमेंट पे पूरे चार रुपए, ये नहीं मिले, इस पे तीन नहीं मिले, इस पे चार नहीं मिले, है ना, क्योंकि प्रीमियम नहीं मिला तो प्रीमियम को दिखाना है, कंपनी चीख चीख के दिखाएगी ओहो हमारा नुकसान हो गया, है ना। तो एक हजार पे दो, दो हजार आ चुका है, चार हजार यहाँ आ जाएगा, तीन हजार यहाँ आ जाएगा, चार हजार यहाँ आ जाएगा। बारह में से ग्यारह हटा दूं तो एक हजार कंपनी को रिसीव हुए। ये मैंने कैसे निकाले? बैलेंस में। ये मैंने कैसे निकाला? बैलेंस में निकाला। तो ये बच्चों फॉरफीचर में तीन केसेस बनते हैं। अगर पार पे है तो यही एंट्री होती है सेम, प्रीमियम पे है तो प्रीमियम रिसीव हो गया तो प्रीमियम की बात भी नहीं करनी, इग्नोर कर देना, नहीं मिला तो डेबिट करना एंट्री में याद से, ओके। इसके बाद बच्चों हमारे पास एक छोटा सा कॉन्सेप्ट आता है, अगर यही शेयर री इशू कर दिए गए, यही शेयर री इशू कर दिए गए तो क्या होगा? तो री इशू पार पे भी हो सकता है बच्चों, री इशू प्रीमियम पे भी हो सकता है, री इशू डिस्काउंट पे भी हो सकता है। ये खास बात है, इसको अच्छे से ध्यान रखना। शेयर इशू नहीं हो सकता डिस्काउंट पे, लेकिन री इशू जरूर हो सकता है। This is a Saavdhan India बात, ठीक है। चलो पार पे क्या होगा? Bank account debit to share capital. भैया दस वाला शेयर दस में री इशू कर दिया, तो देखो बच्चों अगर दस वाला शेयर दस में री इशू कर दिया तो जब ये शेयर फॉरफिट किया था तो कुछ ना कुछ तो जब्त किया था पैसा। जब ये शेयर फॉरफिट किया था तो उस पर कुछ ना कुछ तो प्रॉफिट बनाया था, वो जो फॉरफीचर में आया था। तुमने दस के दस रिसीव कर लिए तो वो पहला वाला सारा का सारा तुम्हारा प्रॉफिट हो गया, है ना। एज्यूम कर रहा हूं मैं कि दस रुपए का शेयर था जो वन टू थ्री फोर ऐसे लेने थे, शेयर होल्डर ने ये दिया था, ये दिया था, ये दोनों नहीं दिए थे, तो ये दोनों नहीं दिए तो ये तीन रुपए जो दिए थे, ये तीन रुपए आपका प्रॉफिट था या नहीं था बताओ। कंपनी ने जब इसको कैंसिल करा कि आप हमारे शेयर होल्डर नहीं रहोगे, तो ये तीन रुपए तो कंपनी ने अपने पास ही रख लिए ना, है ना, तो ये कंपनी का प्रॉफिट हुआ। अब कंपनी ने फिर से दस वाला दस में रीइशू कर दिया तो कंपनी को तो पूरा पैसा मिल गया, तो तीन रुपए का मोटा मोटा प्रॉफिट हो गया, नहीं हो गया। इस प्रॉफिट को कंपनी डाल देती है कैपिटल रिजर्व में, तो उसकी एंट्री होती है share forfeiture debit to capital reserve, इसका ध्यान रखना। ठीक हो गया बच्चों। अब होता है प्रीमियम पे। प्रीमियम का मतलब है दस वाला शेयर जो फॉरफिट किया था वो बारह में रीइशू कर दिया। वाह भाई वाह, कंपनी बड़ी जबरदस्त कंपनी है। कह रही है तुमने द, तुम्हें दस का दिया था, तुम्हारे से दस रुपए मांगे थे, तुमने सिर्फ तीन दिए, अगले तुमने दिए ही नहीं, कोई बात नहीं, तुम तो हटो, तुम हमारे शेयर होल्डर ही नहीं रहोगे, तुम्हें तीन रुपए वापस भी नहीं मिलेंगे, वो हम फॉरफिट करके रखेंगे, हमारा प्रॉफिट है। हम अब इस शेयर को दोबारा रीइशू करेंगे, दस वाला बारह में रीइशू करेंगे और ये फिर बिकेगा बारह में, बिक गया है ना। तो क्या एंट्री होगी? Bank account debit to share capital to security premium बारह दस दो। अब कंपनी को तीन रुपए का ये प्रॉफिट अभी भी है, क्योंकि इसको तो कुछ करा नहीं कंपनी ने, तीन रुपए का प्रॉफिट तो अभी भी है। तो कंपनी क्या करेगी, इसको फिर से कैपिटल रिजर्व में ट्रांसफर कर देगी। Share forfeiture debit to capital reserve, ये पूरे तीन रुपए प्रॉफिट वाले, ठीक है। लेकिन अगर डिस्काउंट पे रीइशू हुआ शेयर, इसका मतलब है कंपनी ने दस वाला आठ में रीइशू किया। सर कंपनी ने दस वाला आठ में रीइशू किया तो दो रुपए का तो कंपनी घाटा खा रही है। ये घाटा क्यों खा रही है? कोई बात नहीं बच्चों, अभी सिखाता हूं तुम्हें। अब मुझे बताओ, कंपनी यहां एक्चुअल में भी घाटा खा रही है क्या? नहीं। कंपनी ने जब यही शेयर पहले इशू किया था तो तीन रुपए कंपनी को ऑलरेडी मिल चुके थे, तो इस दस में से तीन तो कंपनी के पास ऑलरेडी है। कंपनी अब सिर्फ सात रुपए और ढूंढ रही है बच्चों, दस में से तीन तो पहले वाले ने भी दे दिए थे, तो कंपनी को जो शॉर्टेज हुई है वो सेवन रुपीज की हुई है, कंपनी को अभी भी आठ मिल रहे हैं, तो कंपनी तो अभी भी फायदे में ही है, है ना। तो हम क्या करते हैं बच्चों, हम एंट्री करते हैं बैंक अकाउंट डेबिट। जितना भी आपने डिस्काउंट दिया है वो डिस्काउंट कहां से माइनस करेंगे, प्रॉफिट में से जो हमें हुआ है। Share forfeiture debit, share forfeiture debit to share capital. बस ध्यान रखना डिस्काउंट को डिस्काउंट नहीं लिखना, शेयर फॉरफीचर लिखना है हमें। ओके, तो देखो बैंक में आठ आएंगे, दो रुपए डिस्काउंट हो गया, दस रुपए का शेयर था। अब सोचो बच्चों, देखो तीन रुपए का प्रॉफिट हुआ था, ये तीन में से दो डिस्काउंट दे दिया, तो अब कितना बचा, एक रुपया बचा ना, वो जाएगा कैपिटल रिजर्व में। तो क्या लिखेंगे, share forfeiture debit to capital reserve, कितना, एक रुपया। अब मेरी बात बड़े ध्यान से समझना बच्चों, अगर क्वेश्चन में लिखा है कि शेयर पार पे रीइशू हुए हैं तो फॉरफीचर का सारा का सारा पैसा कैपिटल रिजर्व में ट्रांसफर कर देना, क्योंकि पार पे हो गया तो कंपनी को सारा पैसा मिल गया। अगर लिखा है कि शेयर्स प्रीमियम पे रीइशू हुए हैं तो फिर से फॉरफीचर का सारा पैसा कैपिटल रिजर्व में ट्रांसफर कर देना। अगर ये लिखा है कि शेयर्स डिस्काउंट पे रीइशू हुए हैं, ये सबसे इंपॉर्टेंट केस है। अगर शेयर डिस्काउंट पे रीइशू हुए तो आपको ये देखना है कि भैया प्रॉफिट कितना हुआ था, उसमें से माइनस करो जो आपने डिस्काउंट दिया है, उसमें से माइनस करो जो डिस्काउंट दिया है, जो बच गया वो जाएगा बेटा कैपिटल रिजर्व में, ये ध्यान रखना। हमें प्रॉफिट हुआ था तीन रुपए का, हमने डिस्काउंट दिया दो रुपए का, तो एक रुपया बचा, वो कैपिटल रिजर्व में गया, ठीक है। अब मेरे से कोई सवाल पूछे कि सर कंपनी मैक्सिमम डिस्काउंट कितना देगी, तो देखो कंपनी घाटा तो खाएगी नहीं, दस रुपए का शेयर था, कंपनी को एक दो तीन चार ऐसे पैसा मांगा था, पहले वाले ने ये दिया, ये दिया, ये दोनों नहीं दिए, तो कंपनी के पास तीन ऑलरेडी थे, कंपनी को सात और चाहिए थे, तो कंपनी मैक्सिमम डिस्काउंट जो दे सकती है वो उतना दे सकती है जितना कंपनी को मिल गया है। इसका मतलब कंपनी दस वाला शेयर मैक्सिमम सात में रीइशू कर सकती है, क्योंकि उसको सात चाहिए। अगर कंपनी दस वाला शेयर छह में रीइशू कर देती है तो छह प्लस तीन, कंपनी के पास तो नौ रुपए ही रह गए, एक रुपए की कमी पड़ जाएगी या नहीं पड़ जाएगी। तो इस चीज का ध्यान रखना है बच्चों, जब कंपनी चीजें री इशू करती है शेयर तो मैक्सिमम डिस्काउंट कितना देती है, जितना ऑलरेडी उसके पास पैसा आ चुका है कि भैया ये आ गया, चलो ये डिस्काउंट दे दो, ये तो आ ही गया है, बाकी पूरा कर लो अपना, ठीक है। तो जब भी शेयर डिस्काउंट पे री इशू होगा तो कैसे पता चलेगा कैपिटल रिजर्व में कितना जाना है? जो प्रॉफिट हुआ है वो माइनस करो जो डिस्काउंट दिया, बचा हुआ कैपिटल रिजर्व में जाएगा। ये बहुत खास बात है। ओके, चलो सर, लास्ट हमारे पास आता है बच्चों इसके अंदर एक topic, presentation of share capital in balance sheet. Balance sheet में शेयर कैपिटल कैसे दिखाया जाएगा? तो ऐसे आप एक्सट्रैक्ट बनाओगे एक बैलेंस शीट का, particulars, note number, current year, previous year, यहां आप लिखोगे इक्विटी एंड लाइबिलिटीज, उसके बाद आप यहां लिखोगे शेयर होल्डर फंड, फिर आप यहां लिखोगे शेयर कैपिटल, यहां लिखोगे नोट नंबर वन, और ये अमाउंट मुझे कैलकुलेट करनी है, ये वाली अमाउंट मुझे कैलकुलेट करनी है, ठीक है। ये सर कैसे कैलकुलेट करी जाती है? इसके बाद बच्चों नीचे नोट बनेगा, नोट नंबर वन, जहां पे हम लिखते हैं शेयर कैपिटल। अब शेयर कैपिटल में कौन सी अमाउंट आती है? सबसे पहले आएगा बाबू authorised share capital, authorised share capital, इतने शेयर्स ऑफ रुपीस इतना ईच, ये आ गया जी। फिर आ जाएगा बेटा जी इशूड शेयर कैपिटल, इतने शेयर्स ऑफ रुपीस इतना ईच, लो जी इशूड आ गया। फिर आ जाएगा सब्सक्राइब्ड शेयर कैपिटल। ध्यान रखना ऑथराइज्ड भी बैलेंस शीट में नहीं जाता, इशूड भी बैलेंस शीट में नहीं जाता, सब्सक्राइब्ड बैलेंस शीट में जाता है। तो सबसे पहले कौन से आएंगे? Subscribed and fully paid. Fully paid कौन से होते हैं बच्चों? जिन पे सारा पैसा मिल गया, ठीक है। ये यहां पे छोड़ देंगे, ये भी यहां पे छोड़ देंगे। इतने शेयर्स ऑफ रुपीस इतना ईच, ये बाहर आ जाएगा सीधा, क्योंकि ये फुली पेड अप है, इन पे सारा पैसा मिला है। फिर आते हैं वो जिन पे एरियर हो गया, Subscribed and not fully paid, ये होते हैं बच्चों वो जिन पे एरियर्स हुआ है। इतने शेयर्स ऑफ रुपीज इतना ईच, इनका अमाउंट अंदर लिखना, ठीक है। सपोज एक हज़ार शेयर है, फोर्टी टोटल पचास हज़ार शेयर थे, मैं तुम्हें बता देता हूँ, टोटल पचास हज़ार शेयर थे, दस रुपए मांगे गए थे, फोर थ्री टू वन ऐसे ऐसे मांगे गए थे, ठीक है। पचास हजार में से फोर्टी नाइन थाउजेंड ने तो सारा पैसा दे दिया और एक हजार वाले ने ये आखिरी वाला एक रुपया नहीं दिया, एक हजार वाले ने आखिरी वाला एक रुपया नहीं दिया, तो ये फोर्टी नाइन थाउजेंड तो जाएंगे यहाँ फुली पेड में, forty nine thousand shares of rupees ten each, यहाँ अमाउंट बाहर भर देंगे। यहाँ पे आएगा एक हजार share of rupees ten each, तो यहाँ पे अमाउंट आ जाएगी इसकी दस हजार रुपए इधर, ठीक है, यहाँ पे इसकी अमाउंट आ जाएगी। इसमें से लेस क्या करना है बच्चों, लेस करना है कॉल्स इन एरियर्स। एरियर्स क्या है, जो पैसा इसने नहीं दिया वो लेस करेंगे, ठीक है। इसने एक हजार पे एक रुपया नहीं दिया, वो यहां पे लिख देंगे। कॉल्स इन एरियर्स क्या है, number of shares multiplied by जो पैसा नहीं दिया, जो पैसा नहीं दिया वो यहां पे लेस किया जाता है। उसके बाद हम बच्चों ऐड करते हैं शेयर फॉरफीचर, ठीक है। शेयर फॉरफीचर क्या है, जो पैसा मिल गया, number of shares multiplied by जो पैसा मिल गया, ठीक है। बस इसमें एक चीज ध्यान रखना, कॉल्स इन एरियर कौन से शेयर का होता है, जो शेयर फॉरफिट नहीं हुए, और शेयर फॉरफीचर किनका आता है, जो शेयर अभी री इशू नहीं हुए। अगर शेयर री इशू हो जाता है फिर तो फॉरफीचर वाला पैसा कैपिटल रिजर्व में चला जाता है ना, तो ये वो पैसा होता है जो शेयर अभी फॉरफिट नहीं हुए, सॉरी री इशू नहीं हुए। इन दोनों को जोड़ दो और ये फाइनल अमाउंट आ जाता है। सर ये तो बड़ा ऊपर से गया, कुछ समझ में ही नहीं आया, ये आपने क्या लिखा। तो बेटा देखो मैंने यहाँ पे फॉर्मेट पूरा लिख दिया, आप इस फॉर्मेट को एक बार नोट कर लो, ठीक है, कि ऑथराइज शेयर कैपिटल क्या है, इशूड शेयर कैपिटल क्या है, सब्सक्राइब्ड शेयर कैपिटल क्या है। सबसे पहले सब्सक्राइब्ड एंड फुली पेड दिखाने हैं, उसके बाद subscribed and not fully paid दिखाने हैं, फिर नॉट फुली पेड में से कॉल्स इन एरियर्स माइनस करना है और शेयर फॉरफीचर ऐड करना है। अब इसके क्वेश्चंस अगर आपको देखने हैं तो डिस्क्रिप्शन में मैं जो लिंक दे रहा हूँ वहां पे मैंने क्वेश्चंस भी सॉल्व कराए हैं, वो आपको देखने ही हैं। ये तो मैंने आपको एक वन शॉट क्विक रिवीजन कराया कि जिन बच्चों को सारी की सारी चीजें आती हैं हंड्रेड परसेंट जो सब कुछ कर चुके हैं उनको एक क्विक रिवीजन करना है। तो देखो सब कुछ याद आ गया होगा आपको कि कौन सी चीज़ कहाँ पे आती है, कैसे लिखी जाती थी, कैसे आपने प्रैक्टिस करी है, सब इसके अंदर कवर हो गया। अब आपको करना क्या है, आपको सिंपली डिस्क्रिप्शन में जाना है, आपको लिंक मिलेगा, वहां पे मैं जो जो वीडियोस दे रहा हूं वो सारी वीडियोस बहुत डिटेल में देखनी है, पेन चला के क्वेश्चंस प्रैक्टिस करने हैं, तो हर कॉन्सेप्ट पे आपको वहां पे क्वेश्चन मिल जाएगा। यहां से क्वेश्चन शुरू हो जाएंगे, प्रमोटर को, अंडरराइटर को, वेंडर को, पब्लिक को, पार पे, प्रीमियम पे, उसके बाद कॉल्स इन एरियर का सवाल, कॉल्स इन एडवांस का सवाल, उसके बाद फॉरफीचर का सवाल, ठीक है, calls in arrears, calls in advance, आजा भाई आजा। उसके बाद बच्चों फॉरफीचर का सवाल, फॉरफीचर में कौन कौन सा, फॉरफीचर में पार का, प्रीमियम का, ये। उसके बाद री इशू के क्वेश्चंस, री इशू के क्वेश्चंस के बाद फिर फाइनली कौन से क्वेश्चंस, बैलेंस शीट वाले क्वेश्चंस। तो सारे के सारे क्वेश्चंस मैंने आपको क्विकली ये तो एंट्रीज रिवाइज कराई। इन सभी क्वेश्चंस को अगर आपको एक बार देखना है तो डिस्क्रिप्शन में जाओ, आपको लिंक मिलेगा, वो करना ही है, अगर क्या वो करना ही है, उसको कंप्लीट कर लेना। आज का दिन पूरा का पूरा इशू ऑफ शेयर्स पे ही लगाना है आपको, ठीक है। अभी ये वीडियो आपका लगभग 40-45 मिनट में समाप्त हो गया होगा। अब तुम्हारे पास 5 बजे तक का समय है, 5 बजे तक बैठ के बड़े आराम से वो सारी की सारी चीजें पूरी करो। 5 बजे के बाद भी आज रात 12 बजे तक चाहे यही करना। देखो मैं तुम्हें रेशियोज के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कराऊंगा, वो तुम्हें वीडियो देखना है, दैट इज इट, बस और कुछ नहीं करना। उसके बाद मैं तुम्हें क्विक रिवीजन कराऊंगा किसका, कंपैरेटिव कॉमन साइज वगैरह का, वो भी बस वीडियो देखना है। तो पूरे दिन प्रैक्टिस किसकी करनी है, इशू ऑफ शेयर्स की। जितने भी सवाल तुम्हें डिस्क्रिप्शन में जो लिंक है उसमें दिखेंगे, सारे पेन चला के करना, ताकि मैं जब मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कराऊं इशू ऑफ शेयर्स के तो तुम लोगों को कोई भी दिक्कत ना आए। तो पूरा दिन लगाना है बेटा इशू ऑफ शेयर्स पे। क्विक रिवीजन मैंने करा दिया कि क्या-क्या होता है, कैसे कैसे होता है, थ्योरी भी कवर कर दी। इसी के साथ तुम्हारे को मैंने होमवर्क भी दे दिया और अब लग जाओ बस पढ़ाई में, ठीक है। मिलता हूं मैं आप लोग को थोड़ी देर के बाद, जिसके अंदर मैं आपको रेशियोज के क्वेश्चंस कराऊंगा और रिवीजन कराऊंगा कंपैरेटिव कॉमन साइज और थियोरी का। तब तक खूब मेहनत करो, खूब पढ़ाई करो और इशू ऑफ शेयर्स पे पूरा दिन लगा के आज बेटा डेडिकेशन के साथ इसको कंप्लीट करना। Alright, thank you so much everyone.